Welcome to back my channel friends, मेरा नाम है आदिल और आप देख रहे हैं HVAC technical fault. आज की इस वीडियो में बात करेंगे chiller HVAC interview question answers के बारे में। लास्ट टाइम भी मुझे कमेंट मिला था कि आदिल भाई Chiller HVAC से रिलेटेड जो इंटरव्यू में क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं उससे रिलेटेड कुछ वीडियोस जो है बना दें। तो इस वीडियो में मैं chiller से रिलेटेड जो भी technical faults हैं या फिर टेक्निकली क्वेश्चंस हैं जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं उन सारी चीज़ों के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि ये वीडियो जो है आप लोगों को एमसीक्यूज में मिलेगी और ये वीडियो से आपको ये फ़ायदा होगा, सबसे पहले तो उन लोगों का फ़ायदा होगा जो बिगनर्स हैं, उनको सीखने का मौका मिलेगा। दूसरा, जो कि इन सारी चीज़ों को जानते हैं तो उनका एक तरीके से ये टेस्ट हो जाएगा, क्योंकि मैं एक एक करके क्वेश्चन रीड करूंगा और ऑप्शन में आप लोगों को खुद भी जो है आंसर जो है अपने माइंड में रख लेना है। जब मैं आपको आंसर बताऊं तो आपने इससे मैच कर लेना है, ठीक है। तीसरी चीज़ जो है आप लोगों का ये फ़ायदा होगा उन लोगों का जो इंटरव्यू में क्वेश्चंस जो है सर्च आउट कर रहे हैं यूट्यूब पर और उनको अभी तक के इस तरीके के क्वेश्चंस नहीं मिले, तो आपको इस वीडियो में जो है लाजमी सीखने को भी मिलेगा और आप लोगों को समझ भी आएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो पे जो है लाइक बाद में करना, पहले वीडियो को देख लो, अगर अच्छी लगे वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करना, वरना डिसलाइक भी कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, Which expansion device is used with VFD motors in multi split AC? देखो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आजकल इंटरव्यू में इतने लोगों को जॉब की रिक्वायरमेंट होती है ना, तो हर एक एक बंदे को बुला के इंटरव्यू लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आजकल क्या हो रहा है कि लोग जो है एमसीक्यूज के जो पेपर्स हैं वो रेडी कर देते हैं और जितने भी यानी कि कैंडिडेट्स होते हैं जॉब के लिए आते हैं तो उनके लिए जो है एक ये इजी हो जाता है इंटरव्यू लेने वालों के लिए कि वो जो है पेपर जो है प्रोवाइड कर देते हैं और कहते हैं कि ये टेक्निकली क्वेश्चंस के पेपर हैं, आप इसमें जो है सिलेक्शन कर दो जो जो आपको यानी कि आंसर है इसमें आपको पता है। उसके बाद जो है हम आपका ये पेपर चेक करने के बाद आपसे फिर जो है मजीद आगे का इंटरव्यू लेंगे। तो आजकल जो है एमसीक्यूज पे इंटरव्यू लिया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है हमारा, which expansion device is used with VFD motors in multi split AC. सबसे पहले ये समझ लो कि वीएफडी क्या है। तो वीएफडी की जो फुल फॉर्म होती है ना वो होती है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी डिवाइस। ये एक ऐसी डिवाइस होती है जो मोटर में लगाई जाती है मोटर की स्पीड को कम ज्यादा करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि which expansion device is used with VFD motors in multi split AC. तो यहाँ पे ऑप्शन में कौन सी ऐसी डिवाइस है जो वीएफडी मोटर्स के साथ यूज की जाती है। तो इसमें कौन सी डिवाइस हो सकती है, एक्सपेंशन यानी कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो सकती है, या फिर ऑटोमेटिक हो सकती है, या थर्मोस्टेटिक हो सकती है, या हैंड ऑपरेटेड हो सकती है। तो आप लोग सोचो इसमें से कौन सी एक्सपेंशन डिवाइस जो है वीएफडी मोटर के साथ जो है लगाई जाती है यानी कि यूज की जाती है। तो आप लोग आंसर सोच लो और मेरा आंसर जो है अभी देख लो ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि आप लोगों को पता था या नहीं पता था, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ फोटोज भी दी हुई एक्सपेंशन की, आप लोग देख सकते हो एक्सपेंशन वॉल्व की ना। तो इसका आंसर क्या है, इलेक्ट्रॉनिक। इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन डिवाइस एक ऐसी डिवाइस है जिसको हम वीएफडी मोटर्स के साथ जो है यूज करते हैं मल्टी स्प्लिट एसीज वगैरह में, ठीक है।
लेकिन मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ ऐसी बता दूं कि एक्सपेंशन डिवाइस की भी काफ़ी सारी टाइप्स होती हैं और मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, जिन लोगों ने अगर ये वीडियो नहीं देखी और अगर जिनको नहीं पता तो देखो अभी आपको I card पे नजर आ रही होगी, तो आप लोग जाके जो है देख सकते हो कि एक्सपेंशन डिवाइस जो होती है वो कितने टाइप्स की होती है और वो कहाँ कहाँ पे वर्क करती है, कौन सी एक्सपेंशन डिवाइस किस जगह पे लगाई जाती है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू पे। तो क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, which types of heat is absorbed by water while passing through the cooling coils of an indirect expansion chiller plant. देखो यहाँ पे क्वेश्चन समझ लो कि इनडायरेक्ट एक्सपेंशन क्या होता है। इनडायरेक्ट एक्सपेंशन जो होता है वो होता है जैसे मान लो कि हमारा chiller प्लांट है, इनडायरेक्ट एक्सपेंशन डिवाइस जो होती है ना, मतलब जो यूनिट होता है वो ये होता है कि उसमें सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट से जो है कूलिंग मिल रही होती है। अब कैसे मिलती है मैं आपको समझाता हूँ, गौर से वीडियो को देखना, मेरी बात पूरी सुनना ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। देखो इनडायरेक्ट एक्सपेंशन जो यूनिट होता है वो क्या होता है, देखो मान लो हमारे पास एक chiller प्लांट है, एयर कूल टाइप chiller, तो उस chiller प्लांट के अंदर जो है ना वाटर को ठंडा किया जा रहा होता है और वाटर जो ठंडा होकर जो बिल्डिंग में जो हमारे ए एच यू और एफ सी यू लगे होते हैं जो वाटर के थ्रू जो है कूलिंग करते हैं, तो वो सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट कहलाती है जो इनडायरेक्ट एक्सपेंशन वाल्व में आती है। ठीक है, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंशन वाल्व में सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट यूज की जाती है बिल्डिंग में ए एच यू वगैरह में जो वाटर जो चिल लाइन में जाती है, चिल लाइन से होकर वापसी आती है, जिसकी वजह से हमें कूलिंग मिलती है। ठीक है, तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि which types of heat is absorbed by water while passing through the cooling coils of an indirect expansion chiller plant, कि जो वाटर है जो chiller प्लांट के अंदर से होते हुए ठंडा होते हुए जब वो जाता है बिल्डिंग के अंदर ए एच यू के अंदर, जब ए एच यू से वापसी जो घूम के आता है वो वाटर फिर दोबारा जो chiller के अंदर आता है ठंडा होने के लिए, तो उसमें जो हीट होती है वाटर की वो कौन सी हीट रिजेक्ट करता है। तो इसमें लिखा हुआ है super heat, latent heat, specific heat या सेंसिबल हीट। एक बार दोबारा क्वेश्चन को रीड कर लो और अपने माइंड में सोच लो कि कौन सी हीट जो होती है वो रिजेक्ट होती है जब वाटर ए एच यू से होने के बाद वापसी chiller के अंदर आता है ठंडा होने के लिए, क्योंकि जब वाटर ठंडा होता है तो उसकी हीट रिजेक्ट होती है तभी वाटर जो है चिल्ड होता है। ठीक है, तो इसका आंसर जो है वो है सेंसिबल हीट। तो आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा सेंसिबल हीट जो होती है वो रिजेक्ट होती है जब हमारा chiller जो है वाटर को चिल्ड कर रहा होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, which type of expansion device is used in fluided chiller. सबसे पहले यहाँ पे समझ लो कि चिलर्स की टाइप्स कितनी होती हैं। चिलर्स जो होते हैं ना उसमें मैं आपको बता दूं एयर कूल टाइप chiller होता है, ठीक है, जो हमारा जो यानी कि फैन से जिसकी कंडेंसेशन कराई जा रही होती है। ठीक है, ऑलरेडी मैंने वीडियो भी बनाई हुई है, जिन लोगों को नहीं पता एयर कूल टाइप chiller क्या होता है तो देख लो, I card पर आपको नजर आ रहा होगा, कंप्लीट बायो डिटेल मैंने सारी चीजें उसमें डाली हुई है, आप लोग देख लेना अगर दिल करे तो, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा अच्छा सा यानी कि समझ आ जाए। ठीक है, दूसरा होता है वाटर कूल टाइप chiller, जिसमें जो है वाटर जो है यानी कि कूलिंग टावर से होकर कंडें कंडेंसर की लाइनों के अंदर से होते हुए जाता है, यानी कि शेल एंड ट्यूब टाइप का कंडेंसर होता है किसी में, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी इसकी भी वीडियो बनाई हुई है जो मैंने आपको बताया, कार्ड में नजर आ जाएगी। तो हमारे पास एयर कूल टाइप chiller होता है, एक वाटर कूल टाइप chiller होता है, एक वार्म टाइप chiller होता है और एक फ्लूइड chiller होता है। तो फ्लूइड chiller में जो है एक्सपेंशन डिवाइस कौन सी यूज की जाती है, इन ऑप्शन में बताओ चेक करके कि कौन सी ऐसी एक्सपेंशन डिवाइस है जो फ्लूइड chiller में यूज की जाती है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग बिगनर्स हैं ना, तो भाई ये देखो, ये फोटो आपको जो नजर आ रही है ना, ये क्या है अभी आपको ऑप्शन में बताता हूँ, फिर उसके बाद समझ आएगा। देखो इसका जो आंसर है ना वो है फ्लूट वॉल, ठीक है। देखो इसमें फ्लूट वॉल आप देख सकते हो फोटो में, यहाँ पे जो आपको एक्सपेंशन डिवाइस नजर आ रही है ये फ्लूट वॉल एक्सपेंशन डिवाइस कहलाती है। ऑलरेडी मैंने इससे पहले फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बताया था कि एक्सपेंशन डिवाइस कितने टाइप्स की होती हैं, तो मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, आप लोगों को I card पे मिल गई थी, तो आप लोग लाजमी देख लेना, आप लोगों को समझ आ जाएगा। फ्लूट वॉल क्या होता है, मल्टीपल कैपिलरी क्या होती है, ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वॉल्व क्या होता है और हैंड ऑपरेटेड एक्सपेंशन वॉल्व क्या होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर है, which safety controls stops the compressor motor if there is leakage of refrigerant. अब देखो, मान लो आपका एक chiller प्लांट है या स्प्लिट एसी है, तीन टन, चार टन, पांच टन, दस टन का डक्टेबल कुछ भी हो, तो उसमें अगर रेफ्रिजरेंट लीक हो जाती है कहीं से, कंडेंसर लीक हो गया या फिर एवोपरेटर लीक हो गया या फ्लेयर नट लीक हो गया, तो उसकी सारी गैस निकल जाती है। तो कौन सी ऐसी सेफ्टी कंट्रोल डिवाइस है जो कंप्रेसर को स्टॉप कर देती है लीकेज होने के बाद? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर का जो ऑप्शन है, number A HP cut out, number B thermostat, number C LP cut out, number D oil pressure cut out. अच्छा, यहाँ पे एचपी और एलपी से यानी कि इसकी जो फुल फॉर्म है हाई प्रेशर कट आउट और लो प्रेशर कट आउट। तो बताओ इसमें से कौन सी ऐसी सेफ्टी डिवाइस है जो रेफ्रिजरेंट सिस्टम को लीक होने के बाद कंप्रेसर को स्टॉप कराती है? तो अगर आपको नहीं पता और अगर पता है तो आंसर मैं आपको बता रहा हूं, मैच कर लो। इसका आंसर है LP cut out. LP cut out क्या होता है? लो प्रेशर कट आउट। जब रेफ्रिजरेंट लीक हो जाती है सिस्टम से तो गैस का जो प्रेशर होता है वो कम हो जाता है, क्योंकि रेफ्रिजरेंट जो है वो लीक होने की वजह से सारी खत्म हो जाती है। तो लो प्रेशर जो स्विच होता है वो सेंस कर लेता है कि सिस्टम के अंदर जो है प्रेशर नहीं है गैस का, इसलिए वो आगे कंप्रेसर को कमांड नहीं देता कंप्रेसर को स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। और अगर कंप्रेसर चल रहा होता है तो जैसे ही रेफ्रिजरेंट कम होना शुरू हो जाती है वो फौरन जो है कट आउट हो जाता है जब उसका प्रेशर जो है नीचे आ जाता है, तो जिसकी वजह से कंप्रेसर कंटिन्यू वर्क नहीं करता और कंप्रेसर जो है हमारा स्टॉप हो जाता है, जिसकी वजह से ये जो है कंप्रेसर की सेफ्टी हो जाती है और कंप्रेसर खराब होने से बच जाता है। तो एलपी कट आउट जो स्विच होता है वो जो है वर्क करता है लीकेज ऑफ रेफ्रिजरेंट पे। जब भी रेफ्रिजरेंट लीक हो जाए तो एलपी कट आउट करा देता है कंप्रेसर को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अभी क्वेश्चन नंबर फाइव है, which device ensure correct flow of chilled water supply in chiller AC plant. देखो chiller प्लांट की लाइनों में जो है आपको कौन सी ऐसी डिवाइस मिलती है जो वाटर के फ्लो को सेंस करके आगे chiller को कमांड देती है। तो यहाँ पे ऑप्शन है साइड ग्लास, नंबर बी है लीफ स्विच, नंबर सी है level master control, number D है प्रेशर रिलीफ वॉल्व। तो इन चारों में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो वाटर के फ्लो को सेंस करके chiller प्लांट को यानी कि कमांड देता है कंप्रेसर को रन करने के लिए। तो आंसर इसका है लीफ स्विच। अच्छा, लीफ स्विच जो होता है ना, इसको हम वाटर फ्लो स्विच भी कहते हैं। ये बेसिक क्या काम करता है मैं आपको इसी में समझा देता हूँ। जब भी chiller प्लांट में जो है वाटर की जो फ्लो है, यानी कि मान लो कि एयर कूल टाइप chiller है या वाटर कूल टाइप chiller है एक्स वाई जेड, तो उसमें वाटर के सर्कुलेशन के लिए हम चिल वाटर पंप्स यूज करते हैं, ठीक है। और अगर आपको नहीं पता कि चिल वाटर पंप्स क्या होते हैं तो वीडियो के एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी आपको, कंप्लीट डिटेल में वीडियो मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हो किस तरीके से इसके कनेक्शन होते हैं, किस तरीके से जो है वो chiller से कनेक्ट किया जाता है। तो मैं यहाँ पे आपको समझा दूं कि फ्लो स्विच क्या काम करता है। जब भी जो हमारे पास चिल वाटर जो पंप लगे होते हैं वो जब आप ऑन करोगे, जब स्टार्ट करोगे तो बिल्डिंग में वाटर जाना शुरू होगा, फिर वो वाटर जाने के बाद पंप की मदद से chiller से ठंडा होते हुए फिर वो बिल्डिंग में जाता है, ठीक है। अगर पंप नहीं चल रहा होगा तो जाहिर सी बात है वाटर का फ्लो भी नहीं होगा। अब जब वाटर का फ्लो नहीं होगा तो वाटर जो है जब फ्लो यानी कि कूलर के पास से गुजरेगा नहीं तो फ्लो स्विच जो है वो सेंस कर लेगा कि वाटर नहीं गुजर रहा, फ्लो नहीं हो रहा वाटर का, तो वो chiller को जो है स्टार्ट नहीं होने देगा। अगर chiller स्टार्ट हो जाएगा, मान लो फ्लो स्विच नहीं लगा हुआ और chiller स्टार्ट हो गया तो वाटर का फ्लो तो है ही नहीं, तो जो हमारे पास एवापोरेटर होता है chiller का, उसका जो है डैमेज होने का खतरा होता है, क्योंकि वो आइस बनना शुरू हो जाएगी और जब आइस बनने के बाद वो जो है फूलना शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से कूलर जो है डैमेज हो सकता है। तो फ्लो स्विच को इसलिए लगाया जाता है ताकि वाटर के फ्लो को सेंस करके वो कंप्रेसर को कमांड दे सके कि हाँ भाई वाटर जो है अभी जो है रनिंग कर रहा है, फ्लो कर रहा है, तो अभी जो है कंप्रेसर चलो और जो है चिल्ड वाटर जो है करना शुरू कर दो, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, what is the advantage of glass fibre ducting. तो भाई ये लास्ट क्वेश्चन है, question number six, what is the advantage of glass fibre ducting. Glass fibre ducting जो होती है, जो आपको अभी नजर आ रही है फोटो में, इसका हमें क्या एडवांटेज होता है? तो इकोनॉमिकल होता है, या ये हैवी वेट होता है, या फिर ये सेल्फ इंसुलेटिंग होता है, या हाई हीट ट्रांसफर होता है। हाई हीट ट्रांसफर, तो मतलब इससे हमें क्या एडवांटेज है ग्लास फाइबर डक्टिंग से? अगर नहीं पता, अगर पता है तो भी मैं आपको बता रहा हूं आंसर मैच कर लेना, और जो बिगनर्स हैं आप लोग भी देख लो। तो ये सेल्फ इंसुलेटिंग होती है, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है, जिसकी वजह से जो है हमें एडवांटेज मिल जाता है कि इसकी इंसुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती हमें। तो होपफुली फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करना, सीखने को अगर बहुत कुछ मिला है आपको तो कमेंट में लाजमी मुझे आप बताना, और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ चीज़ और पूछनी हो तो लाजमी कमेंट करो, मैं आपको वीडियो बना के समझा दूंगा। तो मिलते हैं कौन न्यू वीडियो के साथ, रखिए खैर, अल्लाह हाफिज़।